हलो एवरीवन वलकम बैक टो मनोरंजियन वी बिग बोस सीजन 17 सुरू हो चुका है बिग बोस के पहली ही कंटेस्टेंट के रूप में एंट्री हुई है चोपड़ा परिवार के एक और सदस्ये मनारा चोपड़ा की जो प्रियंका चोपड़ा की कजिन है बिक बोग्स के पहले ही दिन जब मुनावर फारुकी ने मनारा से इंट्रोडक्शन करा तो मुनारा ने पूछा कि क्या आप प्रेंका चोपड़ा के कुछ लगती हो तब मनारा चोपड़ा ने कहा कि हाँ प्रेंका चोपड़ा मेरे मामा की बेटी है जिसके बाद मुनवर फारुकी ये कहते हुए नजर आते हैं कि मनारा प्रेंका को अपने रिलेटिव बताते हुए थोड़ी हिचकचा रही थी शायद उनके बीच सब कुछ ठीक नहीं है जिसको लेकर सोसल मीडिया पर काफी कॉंट्रवर्सी हुई लेकिन प्रेंका चोप्रा ने अब इस कॉंट्रवर्सी का दा एंड कर दिया है प्रेंका चोप्रा ने अपने स्टोरी पर मनारा की एक बेहत ही खुबसूरत पिक्चर शेयर की जिसमें मनारा प्रेंका चोप्रा के साथ नजर आ रही है जिस वक्त प्रेंका चोप्रा को crown पहनाया गया था तब मनारा चोप्रा काफी छोटी थी और ये picture तभी की है प्रेंका चोप्रा ने इस picture को story पर share करते हुए कहा best of luck little one मनारा चोप्रा प्रेंका चोप्रा की ये story देखने के बाद maximum fans का मानना है कि मनारा चोप्रा और प्रेंका चोप्रा के बीच में कुछ भी जगड़ा नहीं है बलकि दोरों अच्छी cousin है वही कुछ trollers का ये भी कहना है कि social media पर इतनी trolling और controversy के बाद प्रेंका चोप्रा शायद अच्छा बनने के लिए ऐसा कर रही है शायद वो मनारा चोप्रा को support करने का दिखावा कर रही है जो भी हो मनारा चोप्रा और प्रेंका चोप्रा के बीच में रिस्ते बिल्कुल ठीक हैं ये बात मनारा चोप्रा के फैंस खुद एकसेप्ट कर रहे हैं प्रेंका चोप्रा और मनारा के रिस्तों को लेकर आपकी क्या राया है कॉमेंट्स में जरूर बताइए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए